हेलो मेरे प्यारे साथियों, welcome to target study IQ. आज हमारा POLITY MCQ का क्लास सेकंड चल रहा है। कल हमने बात किया था इंट्रोडक्शन टू द कॉन्स्टिट्यूशन की और आज हम बात करेंगे फीचर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, मतलब कि भारतीय संविधान की विशेषताएं। हम प्रतिदिन सीरियल वाइज जाएंगे, इसीलिए आप प्लीज़ इस चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आज का पहला सवाल है, what is not taken from British constitution in the constitution of India? Parliamentary rule, single citizenship, fundamental rights या कैबिनेट सिस्टम। भारत के संविधान में ब्रिटिश संविधान से क्या नहीं लिया गया है? संसदीय नियम, एकल नागरिकता, मौलिक अधिकार या कैबिनेट प्रणाली। तो इसका आंसर हो जाएगा कि हमने ब्रिटेन से संसदीय नियम लिए हैं, एकल नागरिकता भी लिए हैं, कैबिनेट प्रणाली भी लिए हैं, लेकिन मौलिक अधिकार नहीं लिए हैं। मौलिक अधिकार हमने किससे लिए हैं? तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से हमने मौलिक अधिकार लिए हैं। दूसरा प्रश्न है, the idea of concurrent list in the Indian constitution is taken from the constitution of Ireland, Canada, Australia या जापान। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची का विचार संविधान से लिया गया है, आयरलैंड, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या जापान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया से हमने कंकरेंट लिस्ट मतलब कि समवर्ती सूची लिया है। तो समवर्ती सूची होती क्या है? तो ये क्या होते हैं? 52 आइटम्स होते हैं, ठीक है, 52 आइटम्स होते हैं जो कि सेवेंथ शेड्यूल में दिए गए हैं, हमारे सेवेंथ शेड्यूल में दिए गए हैं, ठीक है। भारतीय संविधान के सेवेंथ शेड्यूल मतलब अनुसूची में दिए गए हैं, सातवीं अनुसूची में। इसमें ऐसी ताकत होती है कि केंद्र व राज्य सरकार दोनों इसे लागू कर सकते हैं। तो एक तो होता है आपका स्टेट लिस्ट, एक होता है आपका यूनियन लिस्ट और एक होता है आपका कंकरेंट लिस्ट। तो ये तीन लिस्ट होते हैं। स्टेट लिस्ट को स्टेट यूज़ करता है, यूनियन लिस्ट को यूनियन यूज़ करता है, लेकिन कंकरेंट लिस्ट को जो स्टेट और यूनियन दोनों होते हैं वो दोनों यूज़ कर सकते हैं। तो समवर्ती सूची को कंकरेंट लिस्ट बोलते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, which of the following is not matched correctly. पहला है right to equality article 14 to 18, right against exploitation article 20 to 22, right to religious freedom article 25 to 28, right to cultural and educational freedom article 29 to 30। निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खा रहा है? समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18, शोषण के खिलाफ अधिकार अनुच्छेद 20 से 22, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 या सांस्कृतिक और शिक्षा स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 29 से 30। तो आपको ये जानने की जरूरत है कि जो हमारा राइट टू इक्वालिटी होता है वो 14 से 18 होता है, राइट टू फ्रीडम होता है, जो आपका राइट टू फ्रीडम होता है राइट टू फ्रीडम मतलब कि स्वतंत्रता का अधिकार, वो 19 से 22 होता है। तो आपका जो शोषण का अधिकार होता है वो 20 से 22 ना होकर कितना होता है? आपका राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन होता है 23 से 24। तो शोषण के खिलाफ अधिकार आपका ये क्या सही ढंग से मेल नहीं खा रहा है, ये 23 से 24 होना चाहिए था। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार right to freedom of religion 25 से 28 होता है, बिल्कुल सही। और सांस्कृतिक और शिक्षा स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 30, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। In the constitution of India the term federal appears in the preamble, article 368, part 3 of the constitution, none of the above. Bharat के संविधान में शब्द संघीय में प्रकट होता है प्रस्तावना, अनुच्छेद 368, संविधान का भाग 3, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फोर्थ का क्या हो जाएगा आपका आंसर? उपरोक्त में से कोई नहीं। प्रियम्बल जो है हमें क्या बताता है? ब्रीफ इंट्रोडक्शन देता है संविधान के बारे में, संविधान के बारे में बताता है वो। अनुच्छेद 368, अनुच्छेद 368 क्या है? संविधान संशोधन के बारे में बताता है कि हम संशोधन किस किस तरीके से कर सकते हैं, वो हमें अनुच्छेद 368 बताता है। संविधान का भाग 3 क्या बोलता है? संविधान का भाग 3 हमें फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताता है, हमारे मौलिक अधिकारों के बारे में बताता है। तो इसमें उपरोक्त में से कोई नहीं, इसका आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Indian constitution is quasi federal, federal, unitary या फिर प्रेसिडेंशियल। भारतीय संविधान है अर्ध संघीय, संघीय, एकात्मक या राष्ट्रपति। तो हमारा क्या है? क्वासी फेडरल है, अर्ध संघीय है, मतलब कि वो क्या है? हाफ फेडरल है, ठीक है, वो यूनियन भी है और फेडरल भी है। तो फेडरल का मतलब क्या होता है? अब फेडरल का मतलब क्या होता है, मतलब संघीय का मतलब क्या होता है? तो फेडरल का मतलब होता है आपका जिसमें क्या होता है, सेंटर जो होती है उसको आप तोड़ नहीं सकते, इनडिस्ट्रक्टिबल होती है, और जो आपकी स्टेट होती है वो भी इनडिस्ट्रक्टिबल होती है। मतलब सेंटर और स्टेट को आप तोड़ नहीं सकते संघीय के केस में, मतलब फेडरल के केस में आप सेंटर और स्टेट को इनडिस्ट्रक्टिबल होता है, तोड़ नहीं सकते। लेकिन जो आपका यूनियन होता है, मतलब कि जो आपका क्वासी फेडरल होता है, जैसे इंडिया क्वासी फेडरल है, तो इसमें क्या होता है, क्वासी फेडरल में जो सेंटर होती है वो आपकी इनडिस्ट्रक्टिबल होती है, मतलब कि आप उसको तोड़ नहीं सकते, ये फेडरल का एक गुण हो गया। लेकिन जो आपका स्टेट होते हैं वो डिस्ट्रक्टिबल होते हैं, मतलब उनको आप तोड़ सकते हैं, तो ये यूनियन का हो गया। तो इसीलिए हमारा इंडिया क्या कहलाता है, क्वासी फेडरल कहलाता है, क्योंकि सेंटर जो होता है हमारा वो इनडिस्ट्रक्टिबल होता है, स्टेट जो होता है वो डिस्ट्रक्टिबल होता है। लेकिन फेडरल में दोनों ही सेंटर और स्टेट क्या होते हैं, इनडिस्ट्रक्टिबल होते हैं।
अगला प्रश्न है, which of the following articles can not be null during the national emergency. तो आर्टिकल 14 टू 28, आर्टिकल 19, आर्टिकल 20 21, आर्टिकल 29 30। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा लेख अशक्त नहीं हो सकता? अनुच्छेद 14 से 18, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20 21, अनुच्छेद 29 से 30। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 20 से 21। तो आर्टिकल 20 और 21 को इमरजेंसी के दौरान नहीं हटा सकते हैं, ठीक है। आर्टिकल 20 क्या कहता है? तो आर्टिकल 20 कहता है कि किसी इंसान को दोषी नहीं करार दिया जाएगा सिवाय कानून के उल्लंघन के, और किसी को भी एक गुनाह की दो बार सजा नहीं मिलेगी। तो आर्टिकल 20 ये बोलता है। और आर्टिकल 21 कहता है कि किसी को भी जीवन तथा दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है और उसे उससे वंचित नहीं किया जा सकता। तो ये आर्टिकल 20 और 21 जब इमरजेंसी पड़ती है, नेशनल इमरजेंसी होती है, तब ये नहीं हटाया जा सकता। Seventh schedule is concerned with from languages, partition of powers between centre and states, from the judicial areas of the state, from Panchayati Raj. सातवीं अनुसूची के साथ संबंध है भाषाओं से, केंद्र और राज्यों के बीच शक्ति का विभाजन, राज्यों के न्यायिक क्षेत्रों से या फिर पंचायती राज से। तो सातवीं अनुसूची किसके बारे में बात करती है, हमने पहले भी पढ़ लिया है। ये क्या होती है? सातवीं अनुसूची होती है सेवेंथ शेड्यूल, और ये बात करती है केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन के बारे में, ठीक है। इसमें तीन लिस्ट होते हैं जो कि मैंने आपको बता दिया था। एक होता है यूनियन लिस्ट, एक होता है आपका स्टेट लिस्ट और एक होता है आपका कंकरेंट लिस्ट, ठीक है। ये तीन लिस्ट इसमें होते हैं। एट्थ क्वेश्चन की बात करें, which of the following is called mini constitution. तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसको बोलते हैं? Government of India act 1935, forty second constitutional amendment, forty fourth constitutional amendment, government of India act 1919। निम्नलिखित में से किसको मिनी संविधान कहा जाता है? भारत सरकार अधिनियम 1935, बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन, भारत सरकार अधिनियम 1919। तो किसे बोला जाता है? बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? इसीलिए बोला जाता है क्योंकि इसके संविधान, जो संविधान था आपका, उसके अधिकतर जो पार्ट थे उसको संशोधित बयालीसवें संविधान संशोधन के दौरान ही किया गया था। तो इसको पास कब किया गया था? तो ये पास किया गया था 11 नवंबर 1976 में।
अगला प्रश्न है, Which among the following features of federal system is not found in the Indian political system? Dual citizenship, distribution of powers between the federal and the state governments, supremacy of the constitution, authority of the court to interpret the constitution. भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संघीय व्यवस्था की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सा नहीं पाया जाता है? दोहरी नागरिकता, संघीय और राज्य सरकार के बीच शक्तियों का वितरण, संविधान की सर्वोच्चता, संविधान की व्याख्या करने के लिए अदालत का अधिकार। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा नाइन्थ का? तो आपका डुअल सिटीजनशिप। तो इंडिया में क्या है, डुअल सिटीजनशिप नहीं पाया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अगर आप किसी भी अलग देश का सिटीजनशिप लेते हैं, अगर आप भारतीय नागरिक हैं और किसी और देश की सिटीजनशिप लेते हैं, तो आपकी ऑटोमेटिकली इंडिया की सिटीजनशिप लूज हो जाती है, आप उसको खो बैठते हैं। और अगर भारतीय किसी और देश की नागरिकता ले लेते हैं तो उन्हें क्या मिलता है, ओसीआई कार्ड होल्डर मिलता है। ओसीआई मतलब overseas citizen of India. Tenth question की बात की जाए, which of the following is not matched correctly? Part one union and its territories, part two citizenship, part three directive principle of state policy, part four sixth state governments. तो कौन सा है इसमें पार्ट? निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खा रहा है? भाग एक केंद्र और उसके प्रदेश, भाग द्वितीय नागरिकता, भाग तीन निर्देश सिद्धांत और राज्य नीति, भाग छठवां राज्य सरकारें। तो कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खा रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी पार्ट। भाग तीन क्या होता है? तो भाग तीन किससे जुड़ा होता है? तो फंडामेंटल राइट से जुड़ा होता है, मतलब मौलिक अधिकारों से जुड़ा होता है। तो अगर आप बात करें तो भाग एक होता है केंद्र और उसके प्रदेश, मतलब यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, तो ये एक से चार तक होते हैं। उसके बाद भाग द्वितीय नागरिकता सिटीजनशिप, वो पाँच से ग्यारह तक होते हैं। फिर उसके बाद भाग तीन होता है मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार होता है बारह से पैंतीस। उसके बाद होता है डीपीएसपी, ठीक है। भाग चार में क्या आता है? पार्ट फोर में आता है डीपीएसपी, ठीक है, ये जो आता है ये भाग चार में आता है। फिर भाग पांच में आता है द यूनियन, और भाग छह में क्या आता है? The states. उसके बाद है which of the following is not matched correctly? Article 312 the function of public service commissions, article 110 definition of money bill, article 112 budget, article 51 A fundamental duties. निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खा रहा है? अनुच्छेद 312 लोक सेवा आयोग के कार्य, अनुच्छेद 110 आपका क्या है? धन विधेयक की परिभाषा, आर्टिकल 112 बजट, आर्टिकल 51 ए मौलिक कर्तव्य। तो कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खा रहा है? तो आर्टिकल जो है आपका 312 वो किस लिए होता है? आर्टिकल 312 होता है आपका लोक सेवा संघ की स्थापना करी जाएगी जो कि राज्य तथा केंद्र दोनों के लिए कॉमन होगा, ये बोला जाता है 312 में। और 320 में क्या बोला जाता है? 320 में बोला जाता है the function of public service commission, मतलब कि लोक सेवा आयोग के कार्यों के लिए 320 में बोला जाता है, ना कि 312 में। 312 में क्या कहता है कि लोक सेवा संघ की स्थापना करी जाएगी जो कि राज्य तथा केंद्र दोनों के लिए कॉमन होगी। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, Indian constitution is rigid, flexible, neither rigid neither flexible, partly rigid and partly flexible. तो इनमें से भारतीय संविधान है कठोर, लचीला, न तो कठोर और न ही लचीला, आंशिक रूप से कठोर और आंशिक रूप से लचीला। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी, ग, न तो कठोर और न ही लचीला। ठीक है, हमारा भारतीय संविधान ना ही फ्लेक्सिबल है और ना ही रिजिड है। रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन का क्या मतलब होता है? मतलब कि कठोर का क्या मतलब होता है? कठोर का मतलब होता है कि कुछ स्पेशल तरीकों से ही क्या होता है, संविधान का संशोधन किया जा सकता है। मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा प्रोसीजर करने पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा काम करने पड़ते हैं, उसके बाद ही आपका संविधान में संशोधन हो पाता है। लेकिन लचीले का क्या मतलब होता है? लचीले का मतलब होता है फ्लेक्सिबल, और फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब है कि कुछ केसेस में क्या होता है, संविधान संशोधन करना बहुत ही आसान होता है। कुछ तरीकों में आसान होता है, कुछ तरीकों में कठोर होता है, इसीलिए इसे बोला गया है नाइदर रिजिड नॉर फ्लेक्सिबल। अगला प्रश्न है, Which of the fundamental rights include the right to education, right to equality, right to freedom, cultural and educational rights, right to constitutional remedies? किस मौलिक अधिकारों में शिक्षा के अधिकार शामिल हैं? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार या संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो थर्टीन का क्या आंसर हो जाएगा? राइट टू फ्रीडम में। तो राइट टू फ्रीडम में कहा गया है, जिसमें कि राइट टू फ्रीडम में इसको आपको राइट टू एजुकेशन पहले तो आपको बता, पता होना चाहिए कि राइट टू एजुकेशन आया कब था। तो ये आया था एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट, मतलब कि संविधान संशोधन जो छियासी हुआ था, एटी सिक्स्थ हुआ था 2002 में, उसमें आया था। और उसके तहत क्या किया गया था कि राइट टू एजुकेशन क्या होगा, आर्टिकल 21 ए में स्थापित किया जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, फ्री और ज़रूरी शिक्षा का प्रावधान रखा जाएगा और 6 से 14 साल तक के बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा का प्रावधान होगा। तो ये राइट टू फ्रीडम के अंदर 21 ए में आता है। फोर्टीन क्वेश्चन है, consider the following statement. The Indian constitution is an unwritten constitution, a written constitution largely based on the government of India act 1935, a gift of British parliament. तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारतीय संविधान क्या है? एक अलिखित संविधान है, एक लिखित संविधान है, मुख्यतः भारतीय सरकार अधिनियम 1935 पर आधारित है, ब्रिटिश संसद का एक उपहार है। तो फोर्टीन का क्या आंसर हो जाएगा? फोर्टीन का हो जाएगा second, a written constitution. Indian constitution क्या है? रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का उदाहरण है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन अगर आपकी बात की जाए ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, तो वो अलिखित संविधान का एक उदाहरण है। ठीक है, रिटर्न का मतलब क्या होता है? रिटर्न का मतलब होता है कि हमारे पास एक किताब होती है, जैसे कि हमारे पास संविधान की एक बुक है। ठीक है, लेकिन अनरिटन क्या होता है? अनरिटन होता है बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं लेकिन उसकी एक प्रॉपर जो है किताब नहीं है। तो ब्रिटिश क्या है? एक अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन का एग्जाम्पल है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, the federal system of India was inspired by the constitution of the following. Bharat की संघीय व्यवस्था निम्नलिखित में से के संविधान से प्रेरित थी। तो किसके संविधान से प्रेरित थी? Canada, UK, USA, Ireland. Canada, UK, America या आयरलैंड। तो इसका आंसर हो जाएगा कनाडा। तो गाइज ये थे आज के टॉप 15 क्वेश्चंस। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much and God bless you all.